Amalgamation amalgamation होता है क्या है? आपने ये वर्ड भी सुना होगा, acquisition क्या होता है, अब्जॉर्प्शन क्या होता है। आपने ये वर्ड भी सुना है आपका क्या, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन, ये भी सुना है, ठीक है। और आपने वर्ड ये भी सुना है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। हम यहाँ पर बेसिकली अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीजें डिस्कस करेंगे। दो तरीके से डिस्कस होती है, एक तो एफएम के पॉइंट ऑफ व्यू से, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू, ये सारी चीजें, और दूसरा पॉइंट है ये जो हम डिस्कस कर रहे हैं अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे अकाउंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले amalgamation. Amalgamation क्या होता है? Amalgamation का मतलब होता है जब दो कंपनियां मिलकर एक नई कंपनी फॉर्म कर दे तो वो हो गया आपका amalgamation. जैसे सी लिमिटेड बना दी, सी लिमिटेड, दो कंपनियां थी मिलकर एक नई कंपनी बना दे तो क्या हो गया ये amalgamation, ठीक है। Amalgamation में एक नई कंपनी बन गई, ठीक है। Acquisition में क्या होता है, एक, एक बड़ी कंपनी होती है वो दूसरी कंपनी को एक्वायर करती है, रिजल्ट भी आ गया ए लिमिटेड। यहाँ पर क्या था, एक नई कंपनी बनी सी, यहाँ पर कोई नई कंपनी बन के आई? बिल्कुल नहीं आई। ए ने बी को एक्वायर कर लिया, ए लिमिटेड ही रिजल्ट आ गया। अब एक और चीज देखो, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन का मतलब क्या होता है? अपने इसका पहले क्या नाम था, यूनिक, यूनिक कॉमर्स हब, और अभी क्या नाम है, यूनिक डिजिटल campus. हुआ क्या, क्या यहाँ से टीचर हुआ, टीचर चेंज हुआ? नहीं हुआ, यही बिल्डिंग है, यही है, थोड़ा सा बस इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज हुआ, नाम बदल दिया। एक्सटर्नली लोगों को दिख रहा है कि अब डिजिटल यूनिक डिजिटल campus के नाम से है, चीजें सारी वही है ना। इसमें अब क्वेश्चन ही आता है, क्या कोई नई कंपनी बनी या नहीं बनी? बताओ, नई कंपनी बनी या नहीं बनी? आप बताओ, ऑनलाइन स्टूडेंट बनी या नहीं? आप बताओ मोनी, बनी? नाम ही बदल गया, नाम बिल्कुल नई कंपनी बनी। तो यहाँ पर पहले जो भी नाम था, जैसे यूसीएस था, अब क्या हो गया, यूडीसी। तो इसका मतलब क्या है कि आप एक नई कंपनी बन के आ गई है, तो इसमें भी आपकी एक न्यू कंपनी फॉर्म होती है। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन क्या होता है? इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन क्या होता है कि आपके पास एसेट्स है में बुक वैल्यू है आपकी 10 लाख रुपए की, 20 लाख रुपए की, बहुत ज़्यादा। मार्केट में बेचने गए 5 लाख रुपए की बिकी, 10 की चीज़ थी 5 में बिक्री। आपकी क्या ओवर वैल्यूड हो रही है एसेट्स, ठीक है, आपकी एसेट्स क्या हो रही है, ओवर वैल्यूड हो रही है। तो फिर उस क्या होता है, ओवर वैल्यू जो आपकी एसेट्स ओवर वैल्यूड है उसको मार्केट वैल्यू पर लाने के लिए क्या किया जाता है कि आप अपनी जो कंपनी लाइबिलिटी, जो आपकी कैपिटल है, शेयर कैपिटल है, एसेट्स है, इवन कभी-कभी क्रेडिटर्स को भी अमाउंट को आप उसकी एक्चुअल वैल्यू पर लेके आते हो, रिडक्शन करते हो, अल्टरेशन करते हो, तो वो क्या होता है, इंटरनली रिकंस्ट्रक्शन। इसमें क्या कोई कंपनी नहीं बनती है? बिल्कुल नहीं।
इसमें सिर्फ और सिर्फ इंटरनली काम होता है। तो नई कंपनी कहाँ बनी? अमलगामेशन में बिल्कुल बनी, अब्जॉर्प्शन में बिल्कुल नहीं बनी। इधर आपका एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन में एक कंपनी बन के आ गई नहीं, और इंटरनल में आपकी कोई कंपनी नहीं बनी। ठीक है, तो ये है आपके पास। अब देखो बात आती है कि अमलगामेशन आपका कौन से तरीके का है। दो तरीके का होता है भाई आपका amalgamation. Amalgamation के दो है तरीके, मतलब कौन सा अमलगामेशन है। एक तो होता है नेचर ऑफ merger, सुना है आपने merger का मतलब, ठीक है, और एक होता है nature of purchase. Nature of merger और नेचर ऑफ परचेज, ठीक है। नेचर ऑफ merger क्या होता है, नेचर ऑफ परचेज क्या है, मैं कुछ पांच कंडीशंस बोलूंगा, ये कंडीशन अगर फुलफिल हो रही है तो इसका मतलब वो नेचर ऑफ merger है। अगर ये फुलफिल ना हो, इनमें से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल ना हो, तो मतलब है कि नेचर ऑफ परचेज है। ठीक है, अब देखना सुनना क्या क्या कंडीशन है। फर्स्ट कंडीशन है all the assets of transferor company, assets and liability of transfer company should be become uh, assets and liability, assets और liability of transferee company. Transferor का मतलब होता है जिसकी एसेट ट्रांसफर होनी है। जैसे कि वोडाफोन थी और एक आपकी थी आइडिया, इन दोनों की एसेट्स ट्रांसफर हुई किसको? वोडाफोन आइडिया लिमिटेड को। दोनों के टावर हो गए, दोनों के नेटवर्क हो गए, दोनों के एम्प्लॉय हो गए, सब चले गए। तो इसका मतलब क्या है, पहली कंडीशन है कि जो एसेट्स और लायबिलिटीज है किसी भी कंपनी की, जो ट्रांसफरर कंपनी है, ट्रांसफरर कौन सी है? वोडाफोन और आइडिया। ट्रांसफरी कंपनी कौन सी है? Vodafone, sorry Vodafone Idea limited. ठीक है, वोडाफोन आइडिया सेपरेटली थी तो वो क्या होगी? Transferor company. First condition clear हो गई आपकी। सेकेंड कंडीशन है आपकी, कंडीशन क्या है कि जो पेमेंट होगी वोडाफोन आइडिया से, वोडाफोन और आइडिया को अलग-अलग, वो आपकी शेयर्स के बदले शेयर्स में होगी। मैंने क्या, the payment should be made in the shares except fraction shares. मतलब फ्रैक्शन शेयर्स की आप पेमेंट कर सकते हो किसमें, किसमें कर सकते हो? कैश में। अदरवाइज आपको सारी पेमेंट शेयर के बदले शेयर करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल आपके जो शेयर्स बने, इसको जो देने के बने, इसके बने मान लो एक सौ उनतालीस पॉइंट एट, तो आप पॉइंट एट की जो पेमेंट है वो तो आप कैश में कर दो, वन थर्टी नाइन के शेयर दो। इसी तरीके से इसका दूसरी कंडीशन आपको समझ में आ गई? हाँ भाई बताओ, समझ में आ गई? कंडीशन नंबर थर्ड है आपकी, At least 90% of shareholder of transferor company should be shareholder of transferee company. तीसरी कंडीशन, 90% शेयर होल्डर कम से कम आपके नई कंपनी में होंगे या ट्रांसफरी कंपनी में होंगे। कंडीशन नंबर तीसरी, ठीक है, आगे समझ में। एंड फोर्थ कंडीशन है कि आपका जो ये अटे, ये जो एक्वायर करने का जो मेन ऑब्जेक्टिव है to run, run up the business, running the business, वो बिजनेस आपका चलना चाहिए, बंद नहीं होना चाहिए। अब देखो वोडाफोन आइडिया का बिजनेस बंद हुआ है, दोनों का चल रहा है ना, ना वोडाफोन का बंद हुआ ना आइडिया का हुआ, दोनों का बिजनेस वोडाफोन आइडिया चला रही है। इसका मतलब ये नेचर ऑफ क्या है, merger. वोडाफोन आइडिया का क्या हुआ है, merger हुआ है, ठीक है। और फिफ्थ आपकी कंडीशन है किसी तरीके की कोई भी एडजस्टमेंट नहीं होगी जब तक कि किसके अकाउंट में, इनके अकाउंट्स में, मतलब कोई भी आपने एडजस्टमेंट नहीं करनी जब तक कि आपको मतलब एक यूनिफॉर्म अकाउंटिंग सिस्टम नहीं बनाना हो, लीगली रिक्वायरमेंट नहीं हो, आप एडजस्टमेंट नहीं कर सकते। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, आप डेप्रिसिएशन का return down value method adopt कर रहे हो तो यही अडॉप्ट करो, एडजस्टमेंट तब तक नहीं करनी जब तक कि आपको यूनिफॉर्म सिस्टम नहीं लेके आना। मान लो वोडाफोन अडॉप्ट करनी थी, स्ट्रेट लाइन मेथड ये अडॉप्ट करनी थी आपकी रिटर्न डाउन, तब आप एडजस्ट कर सकते हो, एक को तो करना पड़ेगा, अदरवाइज सेम का सेम रखना आपने। तो पाँच कंडीशन है। पहली कंडीशन, एसेट्स और लायबिलिटी बुक वैल्यू पर किसको ट्रांसफर होगी, ट्रांसफरर कंपनी से ट्रांसफर, पहली बात बुक वैल्यू पर होगी, ये भी याद रखना। दूसरी है कि आपकी जो पेमेंट होगी वो शेयर्स के बदले शेयर्स होगी, फ्रैक्शन शेयर को छोड़ के। तीसरी है आपकी 90% percent of share holder of transfer company should become the share holder of transfer company. Fourth है बिजनेस चलाना ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। और फिफ्थ आपका क्या है, कोई भी एडजस्टमेंट आपने नहीं करनी। तो ये पाँच कंडीशन है किसकी, नेचर ऑफ merger की। और अगर एक भी कंडीशन, हाँ, एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं होगी तो आपका क्या हो जाएगा, नेचर ऑफ परचेज। अब बात आती है आपके पास पाँच कंडीशन है, एक भी कंडीशन फुलफिल नहीं तो क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी,
Nature of purchase.
Nature of purchase. अगर आपकी एक भी आपकी अगर वो मतलब कंडीशन फुलफिल नहीं होगी तो, अगर नेचर ऑफ merger है ना तो आपसे पूछा जाए कि कौन सा अकाउंटिंग सिस्टम लगता है, the pooling of interest method. कौन सा लगेगा, the pooling of interest method. वो भी बताऊँगा दोनों में डिफरेंस क्या है, पूलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड। और अगर ये है आपका तो कौन सा लगेगा, the purchase method. मतलब ये दोनों में डिफरेंस क्या है, सिर्फ एक जनरल एंट्री का। <clears throat> जर्नल एंट्री का क्या, जो भी डिफरेंसेस आता है ना, मान लो आपने परचेज कंसीडरेशन दिया दस लाख का, एसेट्स आई आपके पास आठ लाख रुपए की, दो लाख का डिफरेंस आ गया, तो क्या होगा, अगर आपने क्या है आपका नेचर ऑफ merger है तो वहां पर आपके रिजर्व्स एडजस्ट होते हैं, ठीक है, रिजर्व्स क्या हो जाते हैं, एडजस्ट हो जाते हैं। देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पर the pooling of interest method में क्या होता है कि मान लो आपका परचेज कंसीडरेशन जो वोडाफोन आइडिया ने वोडाफोन को देना है, मान लो वोडाफोन आइडिया ने वोडाफोन को देना है, वोडाफोन से एसेट्स तो आई दस लाख रुपए की और पेमेंट आपने की बारह लाख रुपए की, दो लाख क्या है आपने ज़्यादा की, तो यानी ज़्यादा पे की ना, तो आप उसके रिजर्व्स को कम कर दो, कंपनी के रिजर्व्स को क्या कर दो, कम कर दो, ठीक है। दूसरी कंडीशन, आप पेमेंट तो की आपने दस लाख रुपए की, एसेट्स आई बारह लाख की, ज़्यादा आई तो रिजर्व, रिजर्व को क्या कर दो, बढ़ा दो, ठीक है। इस केस में नेचर ऑफ, अ, परचेज मेथड में क्या होता है, परचेज मेथड में अगर आपकी जैसे परचेज जो कंसीडरेशन है वो आपका ज़्यादा है किससे, वैल्यू ऑफ बिजनेस या एसेट से ज़्यादा है ना परचेज कंसीडरेशन, तो ये जो डिफरेंस आएगा ये आप आएगी गुडविल, ठीक है। और दूसरा परचेज कंसीडरेशन कम है वैल्यू ऑफ एसेट से, तो ये जो डिफरेंस आएगा ये क्या आ जाएगा, कैपिटल रिजर्व। सारा क्वेश्चन यहीं पे आ गया आपका, जो भी है आपके क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्या बताया, अगर आपका है merger का केस, merger की पांच कंडीशन, पहले मैंने जीरो से स्टार्ट किया था कि टाइप सारे में कि इसमें नई कंपनी बनती है नहीं बनती, क्यों बनती है, कैसे बनेगी, सारा बता दिया। आफ्टर that amalgamation क्या होता है, amalgamation में नेचर ऑफ merger की पांच कंडीशंस, एक भी फुलफिल नहीं तो परचेज। merger के केस में कौन सा मेथड लगता है, पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड, उसमें क्या होता है, उसमें रिजर्व एडजस्ट होते हैं। परचेज मेथड में क्या होता है, या तो कैपिटल रिजर्व आता है या फिर आपके आता है क्या आता है, गुडविल आती है या कैपिटल रिजर्व आता है। यहां तक कोई डाउट है? ठीक है। अब आता है कि इसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसी होती है। पहले हम, पहले तो ये आता है परचेज कंसीडरेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं। आपसे कोई पूछे कि भाई सेक्शन क्या है, amalgamation का हो परचेज कंसीडरेशन का हो, इसका सेक्शन है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर 14। इसके अकॉर्डिंग आपके पास कौन कौन से मेथड है वो देखने पड़ेंगे अब आपको। सबसे पहले आता है लंपसम मेथड। कौन सा है आपके पास? लंपसम मेथड। अब लंपसम मेथड का क्या मतलब होता है, ये कह दिया ना आपने एसेट्स की वैल्यू निकाली, ना ही आपने ना एसेट्स की वैल्यू निकाली ना एसेट्स की, आपने कहा कि मुगम जिसको बोलते हैं कि मैं आपके बिजनेस का पाँच लाख रुपए दे दूंगा, लंप सम मेथड, एक मुफ्त पेमेंट कर दिया, उसको क्या बोलते हैं, लंप सम मेथड, कि एक अमाउंट आपने निकाल ली और उसके बेसिस पे आपने बता दिया कि आपका इतनी वैल्यू आपकी बनेगी। ठीक है, आई बात समझ में? ठीक है, दूसरी आती है आपकी लमसम मेथड, बिल्कुल इजी है, एक एक पूरा जो अमाउंट है, एक एक्सपेक्टेड सा अमाउंट बता दिया, मुंह गमजो बना। ठीक है, एक आपके पास आता है नेट पेमेंट मेथड। अभी हमने पीछे पढ़ा है पेमेंट कैसे कैसे करनी है। नेट पेमेंट मेथड में क्या क्या आता है? नेट पेमेंट मेथड में आता है आपने जो कैश पेमेंट की है, cash payment to share holder, क्या करते हैं, ठीक है। दूसरा क्या आपके पास, आपने शेयर भी दिए, इश्यू ऑफ शेयर्स जो भी आपने दिए, दोनों चीजें आ गई। आपने कैश पेमेंट कर दी, आपने क्या दे दी, जो आपके पास शेयर्स दिए हैं, ठीक है। शेयर्स ये आपके प्रेफरेंस हो चाहे आपके इक्विटी हो, दोनों के दोनों लेने हैं। लेकिन एक बात याद रखना, अभी जो मैं बता रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट कर लेना। Payment to debenture holders will not be included, उसको क्या करना है, will excluded. आपको क्या करना है, नेट पेमेंट मेथड में उसको एक्सक्लूड करना है। क्या लिखना है, payment made by the transfer company for the payment, payment made to debenture holders and other outside liability, उसको क्या माना जाएगा, उसको एक्सक्लूड करके लेके चलना है, उसको आपने इंक्लूड नहीं करना। ठीक है, क्या इंक्लूड नहीं करना, not include payment to debenture holder, और कोई भी एक्सटर्नल लाइबिलिटी वो सब आपने एक्सक्लूड करनी है। ठीक है, एक्सटर्नल लाइबिलिटी जो भी आपके पास। और ये एक और क्वेश्चन आता है कि क्या कॉस्ट ऑफ वाइंडिंग अप वो आपको इंक्लूड करनी है, कॉस्ट ऑफ वाइंडिंग अप बताओ करोगे या नहीं, आप अपने माइंड से बताओ, क्या परचेज कंसिडरेशन में आएगा, क्या ये winding up, cost of winding up उस कंपनी को मिलेगी जिसका वो ट्रांसफर, बिजनेस ट्रांसफर हो, उसको नहीं मिलेगी ना, तो कॉस्ट ऑफ वाइंडिंग अप को भी आपने क्या करना है, आपने इंक्लूड नहीं करना। ठीक है, नेट पेमेंट मेथड निकाल लिया आपने, क्या दिखा, मतलब मेनली क्या करना है आपने इंक्लूड, आपने करना कैश में कितनी पेमेंट हुई है, शेयर्स और डिबेंचर्स में कितना चला गया। आ गई समझ में? दो मेथड क्लियर हो गए, लमसम मेथड और ये। तीसरा मेथड आया आपके पास नेट एसेट्स मेथड। कौन सा है? Net assets method, third method जो आपके पास आया। क्या होता है नेट एसेट्स मेथड? देखो पहला तो ये है, ये मेथड अप्लाई तब होगा when is not applied. अगर आपने वो method net payment method apply कर ही नहीं सकते ना, तब आपका ये लग के आएगा। ठीक है, जब नेट पेमेंट मेथड नहीं है ना तब ये लगेगा। ठीक है, तो नेट एसेट्स में क्या होता है, देखो आपको जब भी किसी भी बिजनेस को एक्वायर करे तो वहां से एसेट्स भी आ रही है, वहां से लायबिलिटी भी आ रही है। तो आप क्या करोगे, जितनी भी आपके पास, जितनी भी आपके पास एसेट्स आई है वो सारी देख लो कितनी आई है, और उसमें से आप डिडक्ट कर दो क्या, लायबिलिटीज। तो इससे क्या निकल जाएगा आपके पास, नेट एसेट्स। बात समझ में आई, क्या निकल के आ गई, नेट एसेट्स। नेट एसेट्स आपके निकल के आ गई। इसी को आपने, इसी के बेसिस पे आपने क्या करना है, उनकी पेमेंट करनी है। जब आप नेट एसेट्स कैलकुलेट कर रहे हो, जब आप नेट एसेट्स कैलकुलेट कर रहे हो, कैलकुलेट होती है। अब जब आप नेट एसेट्स कैलकुलेट कर रहे हो तो याद रहे सिर्फ उन एसेट्स को लेना है जो एसेट्स ट्रांसफरी कंपनी ने ली है और जिस एग्रीड वैल्यू पर ली है वो लेनी है, ना बुक वैल्यू लेनी ना मार्केट वैल्यू, जो एग्रीड वैल्यू है चाहे वो कोई, कोई भी हो सकती है। ठीक है, पहली बात। ठीक है, दूसरी बात यह है इसमें से वही लाइबिलिटी डिडक्ट करनी है जो उन्होंने takeover की है ट्रांसफर कंपनी ने। ठीक है, फिक्टिशियस एसेट्स हो गई जैसे discount on issue of shares, issue of debenture, preliminary expense, इसको आपने एक्सक्लूड करना है, इंक्लूड नहीं करना, छोड़ के चलना है। ठीक है, आपने क्या करना है, इंक्लूड नहीं करना। बात आई गुडविल की, तो बिल्कुल गुडविल एक एसेट्स है, तो आपने क्या करना चाहिए, उसको इंक्लूड करना चाहिए। बात आई कैश की, तो कैश को इंक्लूड करना चाहिए नहीं, वो देखना पड़ेगा कि कम उसने क्या किया है, एसेट्स को एक्वायर किया है, कैश को लिया है या नहीं लिया, या पूरे बिजनेस को किया है। बात समझ में आ गई ना। मैंने क्या बताया, नेट एसेट्स जब आप कैलकुलेट कर रहे हो, first of first of all क्या कि आप ये देखिए कौन कौन सी एसेट्स उन्होंने ली है, वही एसेट्स कंसीडर करेंगे, वो भी एग्रीड वैल्यू पर। उसमें से माइनस क्या होगा, वो सारी लायबिलिटी और वो भी उस एग्रीड वैल्यू पर। गुडविल को इंक्लूड करना है, कैश को इंक्लूड करना है, फिक्स एसेट्स को एक्सक्लूड करना है। ठीक है, नेट एसेट्स निकल गई आपके पास। थर्ड मेथड समझ में आ गया परचेज कंसीडरेशन का। फर्स्ट था आपके पास लमसम मेथड, बिल्कुल आप एक पचास लाख का दे दो, बीस लाख का दे दो। सेकंड वन आपका क्या था, नेट पेमेंट। भैया आप देख लीजिए क्या क्या पेमेंट कर रहे हो, कितना पेमेंट, वही आपकी एक्चुअल हुई। तीसरा आपका है नेट एसेट्स, एसेट्स में से लाइबिलिटी घटा दो, जो बच गया वो आ गया। अब फोर्थ जो मेथड आया आपके पास वो है इंट्रिंसिक वर्थ मेथड, बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है आपका, ये आपने कई बार किया है वर्थ मेथड। इसका मतलब होता है मार्केट वैल्यू, आपके शेयर्स की क्या मार्केट वैल्यू है। इंट्रिंसिक का मतलब है एक्चुअल वैल्यू, मार्केट वैल्यू, आपका जो शेयर्स है वो कितने में बिक, बिक रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, मान लो आप ये देखते हो कि आपके जब वो नहीं निकाला आपने प्राइस अर्निंग रेशियो निकालते हो आप, प्राइस अर्निंग रेशियो आपका छः रुपये है, उसका दो रुपये है, तो उसके अकॉर्डिंग कि एक शेयर उसका तीन शेयर के बराबर हो गया प्राइस अर्निंग रेशियो। तो उसी तरीके से यहाँ पर है कि आपके शेयर्स की कितनी मार्केट वैल्यू। तो जैसे मान लो आपने ना ये लगा लो आपकी शेयर की जो प्राइसेज है, शेयर प्राइसेज है वो आपकी है रुपीज़ फिफ्टीन, मान लो ऐसे ही मान लिया मैंने। एंड जो परचेज कंसीडरेशन का जो अमाउंट बना वो इस तरीके से बन गया कि मान लो ये कह दिया कि तीस लाख रुपए दे दो, डिवाइड बाई फिफ्टीन, कैलकुलेट करना कितने शेयर इशू करने हैं उनको, दो लाख शेयर्स, यानी दो लाख शेयर्स इनका इंट्रिंसिक यानी मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग दो लाख ही उनका परचेज कंसीडरेशन है। ठीक है, तो ये चार मेथड बने आपके पास। फर्स्ट मेथड था आपका लमसम, दूसरा था नेट पेमेंट, तीसरा था नेट एसेट्स। नेट एसेट्स तब अप्लाई होगा जब आपका नेट पेमेंट नहीं लगेगा, और फोर्थ आपका इंट्रिंसिक वर्थ मेथड। ठीक है, कोई डाउट है आपको? नहीं है? समझ में आ गया यहाँ तक? ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है, अब अब इसकी देखो जनरल एंट्रीज क्या होती है इनकी। आ, दो कंपनी होती है, ट्रांसफरर कंपनी और आपकी ट्रांसफरी कंपनी। ट्रांसफरर का मतलब समझते हो, ट्रांसफरी का मतलब भी समझते हो। पहले हम एंट्री करते हैं ट्रांसफरर कंपनी के अकाउंट में। देखो ट्रांसफरर कंपनी के अकाउंट में अकाउंट कौन सा ओपन होगा, सबसे पहले अकाउंट ओपन होता है आपका रियलाइजेशन अकाउंट। क्वेश्चन आता है रियलाइजेशन अकाउंट कौन सा अकाउंट होता है, तो कौन सा अकाउंट होता है, नॉमिनल अकाउंट ये होता है। रियलाइजेशन आपका कौन सा होता है, नॉमिनल अकाउंट। ठीक है, अब देखो इसमें कैसे एंट्री होती है, अगर आपको याद हो क्रॉस एंट्री होती है इसमें। क्रॉस में मतलब कैसे, पहले की जो भी आपकी एसेट्स है, जो भी एसेट्स है वो सारी बुक वैल्यू पर रियलाइजेशन अकाउंट में आती है, डेबिट में आएगी। Realisation account debit to sundry assets, इस तरीके से एंट्री होगी। पहली एंट्री क्या होगी आपके पास, realisation account debit to sundry assets, जो भी एसेट्स आपने लिए इंडिविजुअली, जो भी एसेट्स लिए, नहीं आई समझ, जैसे realisation account debit to debtors, to machinery, to furniture, to जो भी चीज़ है आपके पास, पहली चीज़। दूसरी एंट्री होती है लाइबिलिटी भी तो ली है, अभी आपने डेबिट किया है ना रियलाइजेशन में। देखो एंट्री, देखो एंट्री आप बिल्कुल आराम से कर सकते हो, ये रियलाइजेशन है ना। अब मैंने क्या लिखा, टू सेंट्री एसेट्स, ऐसे ही लिखा है ना, टू सेंट्री एसेट्स। एंट्री क्या हुई, realisation account debit to sundry assets. ठीक है, दूसरी एंट्री होगी लाइबिलिटीज ली है, लाइबिलिटीज लेंगे तो क्या लिखेंगे, sundry liabilities account debit to to realisation, तो इधर आ जाएगी बाई लाइबिलिटीज, जो भी आपने लाइबिलिटीज ली है। एक और बात आएगी यहाँ पर, अब मान लो डेटर्स है, डेटर्स पर है प्रोविजंस, याद रहे जितने भी प्रोविजंस बना रखे हैं ना, मतलब डेटर है पचास हजार रुपए का, प्रोविजन है दस हजार रुपए का, तो आप ये नहीं कि एसेट्स को चालीस हजार का दिखा दोगे, ऐसा नहीं करना। आपने क्या लिखना है, ऐसे जितने भी प्रोविजन बनाने हैं अलग से दिखाओ, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स अलग से आएंगे इस साइड। बात समझ में आ गई? पहली एंट्री क्या गई, ये एंट्री क्या हुई बताओ, ये एंट्री हुई आपकी provision for doubtful debts account debit to realisation, आपने पुट कर दी वैल्यू। तीसरी एंट्री आपको समझ में आ गई। उसके बाद आती है कोई भी जो परचेज कंसीडरेशन दिया, ये रिकॉर्ड करना आपको, ये यहाँ पर कहीं पे, यहाँ पर कैसे आता है, for recording the purchase consideration to be paid by the transfer company. देखो ट्रांसफरी कंपनी, अब ट्रांसफर कंपनी को परचेज कंसीडरेशन दे रही है तो कैसे लिखेगी, एंट्री होएगी आपकी transferee company account debit to realisation. Realisation क्या होगा, क्रेडिट। यहाँ पर क्या लिखोगे, ट्रांसफरी कंपनी। ट्रांसफरी मान लो एक्स ने एक्वायर किया तो एक्स लिमिटेड, कितना रुपए बना वो आ जाएगा। मेरी बात समझी, पचास लाख का बिजनेस में आपकी बात हुई तो पचास लाख रुपए आपने यहाँ लिख दिए। समझ में आई बात कि पचास लाख रुपए वहां से आपके पास आना है, ठीक है। अब आपने इसको रिसीव करना है, ये ये इस, ये भी तो मिलेगा ना आपको, ये रियलाइजेशन में लिख दिया कि हमें इतने रियलाइज हुआ। रियलाइज आप इसे कैसे लोगे आप इसकी एंट्री रिसीव करने की एंट्री। अब ये जो है ना, ये एंट्री इस तरीके से हुई है आपकी परचेज कंसीडरेशन की, purchase consideration debit to realisation. अब इसकी पेमेंट लेनी है, पेमेंट लोगे तो पैसे आएंगे, एंट्री क्या होगी, बैंक अकाउंट डेबिट। दूसरा पेमेंट किस में आती है, shares in transferee company to purchase consideration. हो गई ना एंट्री, ठीक है, परचेज कंसीडरेशन मिल गई ना, हो गया ना डेबिट क्रेडिट इक्वल। इधर पे पैसे आते ही आपकी क्या हो गई, डेबिट क्रेडिट आपके इक्वल हो गए। परचेज कंसीडरेशन नहीं, किससे मिल रहे हैं, सॉरी ये पैसे कहाँ से मिल रहे हैं, to transfer company, to X, X था ना, सॉरी ट्रांसफर कंपनी, वो परचेज कंसीडरेशन नहीं, क्या पर आएगा, एक्स से है, क्योंकि एक्स से आपको मिल रहा है, वहां पे भी आपने यही लिखा था, ठीक है। उसके बाद आपके पास आया आ, जो एसेट्स आपने नहीं ली, जैसे कि आपने कोई कंपनी ना कई बार एसेट्स नहीं लेती, उस पर क्या, उस पर क्या मतलब उसको कंपनी खुद सोल्ड कर लेती है, सोल्ड कर देती है। मान लो पचास हज़ार की मशीन ली थी, नहीं ली, पचास की पचपन में बेच दी, रियलाइजेशन पर प्रॉफिट हुआ। एंट्री देखो ये होगी आपकी मैंने क्या किया, पचास की पचपन में बेच दी है, बैंक अकाउंट डेबिट, आपके पास पैसे आए पचास हज़ार रुपये, पचपन में बेचा है आपने पचपन हज़ार रुपये, किससे आया है, टू मशीनरी, ओके ठीक है आपने सोल्ड किया है, टू रियलाइजेशन, पचास हज़ार की तो मशीनरी थी, पाँच हज़ार का प्रॉफिट हो गया, रियलाइजेशन में क्रेडिट। एसेट्स में हो तो एसेट्स अगर इसको कम पे मतलब लॉस पे बेचा जाए तो पचास की पैंतालीस में जाए तो रियलाइजेशन हो जाता है डेबिट। इसी तरीके से लाइबिलिटी की पेमेंट के लिए, लाइबिलिटीज की पेमेंट है तो उसको क्या करेंगे, उसको भी इसी तरीके से, अगर मान लो एक्सेस में पेमेंट कर रहे रियलाइजेशन डेबिट, और अगर कम पे पेमेंट कर रहे हो तो रियलाइजेशन में क्रेडिट हो जाएगी। कर दी एंट्री आपने। उसके बाद आती है आपके बाद कि रियलाइजेशन जो आ, आपकी जो लाइबिलिटी है वो मैंने बता दी पेमेंट करने के बाद। उसके बाद आता है कि जो लिक्विडेशन एक्सपेंसेस है वो पे करने के लिए, लिक्विडेशन एक्सपेंसेस दो तरीके से होते हैं। एक तो वो ट्रांसफरर कंपनी खुद बियर करे, एक होता है कि वो खुद बियर पहले पे कर दे और वो वहाँ से ले ले। अगर खुद बियर कर रहे हैं तो लिखोगे आप लिक्विडेशन या रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट, वहीं से हम चार्ज कर लेंगे इसको, realisation account debit to bank account. Payment कर दिया आपने, रियलाइजेशन डेबिट कर दिया ना, पेमेंट कर दिया आपने। दूसरी चीज, अगर आपने उसकी पेमेंट मिल वहाँ से मिलनी है तो पहले आप क्या लिखोगे, यहाँ पर जो रियलाइजेशन लिखा है ना वहाँ पर आप क्या लिखोगे, उस कंपनी का नाम, transferee company account debit to bank account. फिर क्या लिखोगे, bank account debit to transfer company, होगी ना ऊपर नीचे कैंसिल। पहले उसको पेमेंट कर दो, वापस उनसे ले लो, वहाँ से पैसे आ गए आपके पास। बात समझ में आई, उसके नाम से कर दो आप पेमेंट, ठीक है। एक और बात आपकी आई, यहाँ पर आपने कोई भी रिजर्व ट्रांसफर नहीं करने, सारे के सारे रिजर्व शेयर होल्डर्स के अकाउंट में जाएँगे। कहाँ जाएँगे, शेयर होल्डर्स के अकाउंट। मेरी बात यहाँ से दोबारा समझो एक बार, थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी एंट्री। फर्स्ट एंट्री रियलाइजेशन में एसेट ट्रांसफर करने की, क्या आपकी realisation account debit to sundry asset जो भी है। फिर लाइबिलिटी ट्रांसफर करो, जितने भी प्रोविजन वो एक्स्ट्रा ट्रांसफर करो। आफ्टर that आपने क्या किया, आपने परचेज कंसीडरेशन की एंट्री की, वो वहाँ से मिला जो भी आपने जो ड्यू हुआ वो रियलाइजेशन में कर दिया, फिर रिसीव कर लिया प्रॉफिट। उसके बाद जो भी एसेट्स थी उसको सोल्ड करने से जो पैसा है वो प्रॉफिट पे सोल्ड की है तो रियलाइजेशन क्रेडिट अदरवाइज डेबिट। इसी तरीके से लाइबिलिटी का। एंड then आपने पढ़ा है क्या कि कैसे आपका जो लिक्विडेशन एक्सपेंसेस है वो को अगर खुद पे कर रहे हैं तो लिक्विडेशन टू बैंक, अगर नहीं कर रहे तो लिक्विडेशन टू उस, उस कंपनी, लिक्विडेशन जगह उस कंपनी का नाम और टू बैंक अकाउंट और बैंक टू उस कंपनी का, उल्टी एंट्री हो जाएगी। इतना यहाँ तक ठीक है आपको। उसके बाद आता है, देखो एक और चीज़ आती है, कि अब ये सारा का सारा जो रियलाइजेशन का प्रॉफिट हो या लॉस हो, किसका राइट है? इक्विटी शेयर होल्डर का। किसका राइट है? इक्विटी शेयर होल्डर का। तो क्या लिखो, अगर प्रॉफिट हो रहा है तो क्या लिखोगे? प्रॉफिट हो रहा है तो रियलाइजेशन से डेबिट होगा ना, तो क्या होगा? Equity share holder, sorry realisation account debit to equity share holder, चल गया सारा पैसा। और लॉस हो रहा है तो सारा का सारा realisation to equity share holder, उनके डेबिट में चला जाएगा, सिंपल लॉस हो रहा है तो। रिजर्व्स और सरप्लस जितने भी है वो सारे के सारे कहाँ जाएंगे? सारे के सारे शेयर होल्डर के डायरेक्ट अकाउंट में चले जाएंगे, ठीक है। Equity share capital, reserve fund, contingency, dividend equalisation, workman compensation, insurance और प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट बैलेंस, ये सारे उनके क्रेडिट में चले जाएंगे। और अगर लॉसेज है जैसे कि प्रॉफिट एंड लॉस का debit balance, share issue expenses, discount on issue of shares और ये सब चीज़ें, तो ये सारी की सारी क्या चली जाएंगी उनके डेबिट में चार्ज हो जाएंगे। और लास्ट जो फाइनल पेमेंट होगी वो इस तरीके से होगी, equity share holder account debit to bank जो कैश में दिया, to shares in transferee company, हो गई पेमेंट। यहाँ तक क्लियर हो गया, ट्रांसफरर कंपनी का क्लियर हो गया। फर्स्ट एंट्री एसेट्स की ट्रांसफर, सेकंड लायबिलिटी की, फिर परचेज कंसीडरेशन की, लिक्विडेशन एक्सपेंसेस की, रिजर्व जो अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी उनकी पेमेंट कर दो, एसेट्स उनको सेल कर दो, उसके बाद आपने रिजर्व एंड सरप्लस उनको ट्रांसफर कर दो, and after that all overall निकाल के उनकी पेमेंट कर दो। ये तो थी किसमें, ट्रांसफरी कंपनी में। याद रहे merger, acquisition, अब्जॉर्प्शन और नेचर ऑफ merger जो भी आपकी है, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन, सब की अकाउंटिंग में एक तरीके की एंट्री होती है, कोई दूसरी एंट्री नहीं होती, ठीक है, कोई डिफरेंस नहीं है। अब दूसरी चीज आई, ये तो किसकी बुक्स में थी, ट्रांसफर। अब बात करते हैं ट्रांसफरर कंपनी के। ट्रांसफर कंपनी एसेट्स ले रही है तो सारी एसेट्स डेबिट, सारी लायबिलिटीज, इस तरीके से लिखोगे ना। अब देखो हम क्या कर रहे हैं, बुक्स ऑफ ट्रांसफरी कंपनी के अकाउंट में सबसे पहले आया फॉर परचेज कंसीडरेशन की एंट्री होगी, तो पहली एंट्री होगी फर्स्ट फॉर परचेज कंसीडरेशन। मेरी बात सुनो, मैं बता रहा हूँ the pooling of interest method, पहले मैं सब में सेम एंट्री एक को छोड़ के। हम परचेज कंसीडरेशन के लिए क्या लिखोगे एंट्री, आप लिखोगे business purchase account debit, business purchase account debit to liquidator of transferor company, to liquidator, क्योंकि वही है ना, उसके नाम से है ना, लिक्विडेटर ऑफ ट्रांसफरर कंपनी। ये लिक्विडेटर वो पर्सन होता है जो ये काम कर रहा है। पहली एंट्री होगी परचेज कंसीडरेशन के ड्यू करने की। दूसरी है एसेट्स और लायबिलिटी जो आपने ली है उसकी एंट्री क्या होगी, जितनी भी आपने एसेट्स ली है लिख दो सैंड्री एसेट्स अकाउंट डेबिट, इधर आपने क्या लिखा, टू लाइबिलिटीज। एक और बात रहेगी इसमें, क्या आ गई, रिजर्व्स की। जितने भी आपके, जैसे हमने लिखा कि लाइबिलिटीज होगी, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस का हो गया, बुक वैल्यू पर आ रहा है ये सारा, लाइबिलिटीज होगी, प्रोविजंस हो गया, ठीक है, टू आपका पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस हो गया। यहाँ पर मैं वर्ड लिख रहा हूँ ये रिजर्व्स, ये जो रिजर्व्स है ना, ये सारे तो बुक वैल्यू पर जाएंगे, ये जो भी है ये किस पे जाएगा, एडजस्टेड। अभी मैंने बताया था उसको क्या करके लिखना है, एडजस्टेड। ये बैलेंस ज़्यादा हो रहा है ना तो इसमें कम कर दो, मतलब इसको बढ़ा दो, ठीक है, रिजर्व्स को बढ़ा दो। अगर एसेट्स ज़्यादा आ रही है ओवर लाइबिलिटी, इसका मतलब आपको फायदा हो रहा है, तो इसको रिजर्व बढ़ा दिया आपने, और कम आ रही है एसेट्स तो इसको कम कर दो। एंट्री यहाँ पर मेन है, मैंने यही बताया था कि the pooling of interest method merger के केस में लगता है। merger के केस में होता क्या है, merger के या पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड में क्या होता है, रिजर्व एडजस्ट होते हैं, रिजर्व कर दिया एडजस्ट आपने, ठीक है,
तो सर इसमें जैसे कम करेंगे तो हम डेबिट करेंगे रिजर्व या
रिजर्व कम कर देंगे, डेबिट वेबिट छोड़ो आप।
दिखाएंगे नहीं
एसेट्स मान लो दस लाख की आई और आपने जो मतलब पेमेंट की वो पंद्रह लाख की, पाँच लाख फालतू दिए ना, पाँच लाख रिजर्व कम कर दो कि हमें पाँच लाख का रिजर्व में कम हो गया हमारे, इस तरीके से रखना है।
शो नहीं करेंगे शो नहीं करेंगे।
कहीं वहाँ वो बस उसको एडजस्टेड वैल्यू पर लिखना है, शो वो कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। उसके बाद परचेज कंसीडरेशन की पेमेंट कर लिए के लिए देखो लिक्विडेटर के नाम से है ना, तो liquidator of transfer company to shares to bank account कर दो पेमेंट, खत्म करो इसको, कर दी पेमेंट, ठीक है। और जो अपने जो पैसे दिए थे आपने कौन से, वो लिक्विडेशन एक्सपेंसेस के, तो उसको क्या करना, जनरल आपके general reserve account debit to bank account payment करके खत्म कर दो। चार पांच एंट्री की आपने। फर्स्ट एंट्री आपके परचेज कंसीडरेशन कंसीडरेशन ड्यू की, purchase consideration to liquidator of transfer company. दूसरी एसेट्स और लाइबिलिटी को एक्वायर करने की, तो सारी एसेट्स डेबिट टू सारी लाइबिलिटी क्रेडिट, और उनका जो डिफरेंस आया वो रिजर्व एडजस्ट कर दिया। तीसरी एंट्री आपने क्या की, उनकी पेमेंट की कर दी। और फोर्थ एंट्री आपने क्या कर दी, जो भी आपके रिजर्व एक्सपेंसेस थे वो, और फिर एक नई कंपनी बना रहे तो फॉर्मेशन एक्सपेंसेस के लगे वो, पांच एंट्री कर दी। परचेज में मेरी बात आई, अब ये तो थी pooling of interest method. Purchase method में आपने क्या करना है, परचेज मेथड में यहाँ पर मान लो ये जो वैल्यू थी, यहाँ पर रिजर्व का कुछ नहीं करना, अगर ये वैल्यू आपकी कम आ रही वो ज़्यादा आ रही है तो यहाँ पर क्या लिखोगे, कैपिटल रिजर्व, और कौन सा, बैलेंसिंग फिगर। और ये वैल्यू आ रही है तो यहाँ पर क्या लिख दोगे, एक एसेट जनरेट होगी गुडविल अकाउंट डेबिट, ये भी क्या जाएगी, बैलेंसिंग फिगर। ठीक है, समझ में आ गया? कोई डाउट यहाँ तक? बिल्कुल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मैंने देखो क्या कराया आज, वो देखो यही था इसमें amalgamation और कुछ नहीं है, सारी बाकी जनरल एंट्री हो गई, सब कुछ है, एमसीक्यू न्यूमेरिकल आ ही नहीं सकते, इसमें इतना बड़ा क्वेश्चन बनता है।
किसकी बुक में क्या क्या एंट्री होती है, कौन सा मेथड हमने पढ़ा है अमलगामेशन, मीनिंग किसमें नई कंपनी बनती है किसमें नहीं बनती, मैंने बिल्कुल अच्छे से बताया है, अगर आपको ना समझ में आए तो दोबारा पूछिए। परचेज कंसिडरेशन क्या होता है, कौन कौन से मेथड है, आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर कौन सा है। आफ्टर that आपने इसमें पढ़ा क्या कि परचेज merger की पांच कंडीशन कौन सी, अगर एक भी फुलफिल ना हो तो कौन सी होती है, ये आपने पढ़ा, सारी याद होगी होगी। पुलिंग ऑफ इंटरेस्ट मेथड क्या होता है, एंट्री कैसे होती है, क्या एडजस्ट होता है, और आपका परचेज मेथड उसमें क्या एडजस्ट होता है। तो thank you, आज के लिए बहुत ही इतना, और समझ में आया होगा आपको।